हेलो एन वेलकम फ्रेंड्स में डॉक्टर में हूं दिक्षित आप सबका स्वागत करता हूं हमारे चैनल भारी पेट्स में और आज का जो टॉपिक है यह फिर से मैं कैट पे लेके आया हूं टॉपिक और कैट पर भी स्पेसिफिकली अगर बताया जाए तो एक पैरेसाइट क के बारे में हम आज डिसकस करेंगे तो सबसे पहले तो चैनल समय वीसे तो बहुत सारे टाइप्स के पैरेसाइट्स आपको देखने के लिए मिल जाएंगे और कई सारे पारसाइट्स होते हैं जैसे माइट्स भी केहते हैं वोगेरा लेकिन आज का जो पारेसाइट है वो एक ब्रीड होती है या एक मक्खी की तरह होगी थोड़ी बड़े साइस की जिसका जो एग है अंडा जो है वो यूजरी जो सॉफ्ट इशू होता है जैसे कान हो गया नाक हो गया तो ऐसी जगों उपर यूजरी वो अपना एक ले करेंगे और वहां से वो अंदर पेनेटरेट करके अंदर बड़े से बल कंडिशन में बहुत बड़े सा इसका यह जो लारवा है यह बनता है और धीरे-धीरे जो है यह आपके जो कैट होती है उसका इंटरनल ओर्गन जो है वो खाना शुरू कर देता है ब्लड पीना शुरू कर देता है अभी जो आप साइमिल्टिनेस नॉर्मल जो कैट है वो कैट है और यह जो कैट है इसके नाक से यह पैरसाइट जो है निकालना शुरू किया हुआ है तो यह जो पैरसाइट है इसके नाक में से अभी निकालना शुरू हुआ है कभी भी आप घर में प्राय मत कीजिएगा ऐसे करने के लिए उसके लिए प् निकालना है उनीके तुई प्रपर डॉक्टर के पास ही आप जरूर विजिट कीजिए आप यहां पर वीडियो में भी देख सकते हैं कि नाक से कितना बड़ा लार्वा जो है यह बाहर निकलता हुआ आपको दिख रहा है उसका जो साइज है बोड़ी का वो बहुत ही ज्याद हो जाते हैं अब इसके बार में मैं डिसकस करूंबा यह न हो इसके लिए क्यार क्या लेना चाहिए सबसे पहले और इंपोर्टन चीज है कान नाक जो होता है यह आपको टाइम चेक कीजिए आपके पेट के और कई बार ऐसे होता है कि आप जो है उपर छोटे अगर मैड्स या पिस्सू जिसे हम कहते हैं वो भी अगर आपको टीकते हैं तो आप कई बार अगर कर देते हैं वैसे मत कीजिए क्पनी का फिनोपिल स्प्रे है वो आप यूज़ कर सकते हैं और आपका जो पैट है वो पूरी तरह से क्योर हो सकता है तो आज का जो टापिक है बस इतना ही मिलते हैं हम आप तक के लिए जैहिन अब तक आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यह जो लोगो है इसे क्लिक कीजिए और इस पर एक रेड कलर का आपको सब्सक्राइब बटन आएगा उसे क्लिक करेंगे तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर पाएंगे और सारे हमारे नए वीडियो देख पहेंगे